हेलो फ्रेंट इस ज्यान सिंग वेलकम तो लेट सपोर्ट आए एक नया अपडेट आया हुआ है यूपीस के द्वारा यानि यूनियन पब्लिक सर्विक कमिशन द्वारा इसमें हम लोग अन्डिय और एन्ने का फॉर्म का अपडेट आ चुका है और फॉर्म भराना फिल होना बाहर हुँ स्लीए वीडियो को ऐसे रिकार्ड किया रहा है और सकते हैं किसका इस काई कोँट्ली वाली है उसके बा पॉरा एक चीम को भी देखने वाले हैं तो फिलाल अभी सुरु में सुरू हो गया था फिलाल हमारा अप्लिकेशन फॉर्म बढाना शुरू हो गया सकते हैं ठीक है आपके पास 20 दिन का समय मिल जाता है आप जल से जब इस फार्म को भर लीजिए और वह भी 6 बज़े तक साम तक हो फिल करना होगा यानि कि 9 जनवरी साम 6 बज़े तक इस फार्म को आप फिल कर सकते हैं इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई होंगी अप्लिकेशन आपका सुरू हो चुका है 9 जनवरी तक इसका लाज़ डेट होने वाला है ठीक है और फिर इसमें अगर कोई फॉर्म में आप कोई गल्दी कर दिये हैं तो इसमें अगर इसमें लग जाई है ठीक है और आप इस फार्म को मतलब इस इक्जाम डेट की बात करीजाए आपका इक्जाम होने से पहले तो आप वहां से जाईएगा आप जब भी रिलीज होगा मैं आपको अपडेट एक बार दे दूंगा अप्लिकेशन फीज की बात करीजाए आपका जनरल हो गया और इनका सव रुपय लगने वाला है स्ट वालों का एक भी पैसे नहीं लगने वाले हैं और सभी फिमेल कटेगरी कंडिडेट की बात करीजाए उनका एक भी पैसे नहीं लगने वाला है और इस एक्जामनेशन फीस आप नेट बैंकिंग के माध्यम से डेवि करना शुरू हो गया है और लाज़ डेट आपका 9 जनवरी होने वाला है और लाज़ डेट वही पेमेंट का भी लाज़ डेट होने वाला है और जो आपका लोड़ीफाई लोडिफिकेशन यानि कि आप करेक्शन जो करना चाह रहे होंगे वह आप 10-16 जनवरी के बीच कर सक करते हैं यह का इब यह का इखामने संगे अब इकजाम की बात करीजाए ग्जाम आपका इग्जामने संगा ओने वाला है आपका 21 अपरेल को आपका exam इतना इसके इसके बीच आपका एज लिमिट क्राइटेरिया होना चाहिए ठीक दो साथ 25 तक के कंडिडिये जिसका डेटा बर्त होगा डियो भी होगी वही भर पाएंगी यह जीज आप एज लिमिट क्राइटेरिया को आप जरूर याद रखिएगा ठीक तो अब वैकेंसी की आपका 120 पोस्ट मिले वाला है ठीक है आपका जो है सीटे लॉट कर दी गई हुई है और अगर कोई थोड़ी सी भी डाउट हो रही है आपको फॉर्म भरने में मैं आपको पूरा हेल्प करने के लिए तत्फर हूं और आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां से ची इरिया की बात करीजिया आप टेन प्लस टू है इंटर वीडियर एक्जाम किसी भी जिए रेक्रनाइज निवरस्टी से यानि इस बोर्ड से पास्क आउट किये हुए है तो आप इस हम को भरने के लिए इलिजबल है ठीक है अब बात करते हैं नॉमेल अकाइडमी यानि यह ढalon । इंडिये और देगिं का जो एक्जाम होता है वो साथ ही होता है मैंने भी दिया हुआ है एकप्र कालिफ़ाई के लिया था और दूसरा पेपर नहीं यहां पे हमारे दो दोव पर होते हैं पेपर फर्स और पेपर सेकेंड होता है सारा डिटेल में आगे बताने वाला हूं वीडियो में बने रहे हैं तब तक के लिए तो नौवल अकैडमी की बात करी जाए टेन प्लस टू कैड़ेट इंटरी के लिए आपको 30 पोस्ट मिलने वाले हैं ठीक है तीस पोस् सब्जेक्ट आप किसी भी यानि कि आप जहां से 10 प्लस टू कंप्लीट के रहेंगे आप एरिंग में होंगे तो आप आपके पास चीजिक्स या मैत होना चाहिए ठीक है यह चीज आपको क्लियर हो गई होंगी और मैं एक चीज और बता दूँगा आपका मैत होना इस्टॉ स्टॉंग होना जरूरी है जिसमें आपका पहला पेपर क्योंसा होने वाला है पहला पेपर आपका मैतमेटिक्स होगा जो कि धाई घंटे का होगा यानि तो पॉइंट थर्टी आवर का होगा ठीक है वह भी 300 माग का होने वाला है जनरल अवेल्टी टेस्ट की बात करी आपको 900 मार्क जो होगा रीटेन होगा फिर आपका असवी और इंटर्वी और इंटर्वियु का 900 900 नंबर कोगा यानि टोटल आपको तो आपको आसा करते हैं चीज़े क्लियर हो गई होंगी और आगे बढ़ते हैं यह चीज़े आपको क्लियर हो गई हैं अगर आपको स्क्रिंस्ट लेना है आप ले लिजेगा और यह चीज़े करना चाहे हैं इंग्लिस में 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 कर सकते हैं इंग्लिस में कर सकते हैं इंग्लिस में ठीक चीज़े आपको क्लियर हो गई होंगी अगर एक बार फिर से आपका रिवीजन करा देते हैं तो आपका एक्जामने स्वारी अप्लिकेसन बीगें हो गया आप जाये जल से जल्द भरिए और नौ लाज डेट होने वाला है और सवर उपए लगने वाले हैं जनरल जनरल औ बास होना चाहिए और यन्य के लिए जो केड़ेट इंट्री वाले हैं उनका तीस पोस्ट है जिसमें आपको 10 प्लस 2 कंप्रीट या अपेरिंग में होंगे आपको फीक्स और मैस महत्त्पूर्ण होने वाला है ठीक है और आपके पास दो पेपर होने वाले हैं पेपर पेप एक पेपर भी जिसमें आपको 300 नंबर का आपका मैसमेटिक्स का पेपर होने वाला है 600 नंबर का जनरल लेवैल्टी टेस्ट देने वाले हैं ठीक है सबको ढाई-ढाई गंटे मिलने वाले हैं टोटल नौसो नंबर की होने वाले हैं यह चीज़े आपको क्लियर हो गई और आगे बढ़ते हैं यह सारी चीज़े आपको by-language लेंग लेंग लेंगली आपका हिंदी और इंग्लिस में अपका सारे कॉस्टेन्स होने वाले हैं तो यह चीज़े आपको हो गई क्लियर और अभी हम चलते हैं आपके नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन में क्या दि अगर और कोई जरूर चीज़े हैं उसके एक बार वीडियो बना दूंगा जरूर और कोई भी डाउट हो हमसे आप पूछ सकते हैं तो बस आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आये चैनल को सब्सक्राइब कर लिज़ेगा वीडियो को लाइक कर सारा एक्जाम पैटर्न और सब कुछ बारे में हमें बताने वाला होगा अगर कोई चीज़ छोटी हुए हैं तो आप हमें एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजेगा धन्यवाद जैन जैवारत बाय बाय टेक केर